वज़न कम करना चाहते हैं लेकिन आप exercise नहीं करना चाहते, वज़न कम करना चाहते हैं लेकिन आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप स्ट्रिक्ट रूटीन यानी कि डाइट प्लान फॉलो कर सकें। आप वज़न तो कम करना चाहते हैं पर सुबह-सुबह उठकर वॉक पर नहीं जा सकते, तो ऐसे उन सभी लोगों के लिए जो अपनी लाइफ से टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं टू लूज़ देयर वेट, आज का ये वीडियो है। नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel. आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत और मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. आज हम बात करने जा रहे हैं ऐसे फूड्स के बारे में जो लो इन कैलोरीज हैं और आपका वेट लॉस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and share with your friends and family. Video subscribe इसलिए करना है ताकि बहुत सारे लोगों तक ये जानकारी आप पहुंचा सकें शेयर करके और आपको भी सबसे पहले हेल्दी इन्फॉर्मेशन मिल सके। चलिए इस बात को एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज़ आपको शाम को चार बजे भूख लगी है। जी हाँ, इवनिंग में बहुत सारे लोगों को जॉब से आने के बाद भूख लग जाती है और शाम को चार बजे आपके पास दो ऑप्शन हैं। या तो आप hundred gram of potato chips खा लें, जी हाँ, जो फ्राई किए हुए हैं, डीप फ्राई किए हुए हैं, और हंड्रेड ग्राम से आपको करीब करीब फाइव हंड्रेड कैलोरीज मिल रही हैं। या फिर आप कुकुम्बर यानी कि ककड़ी, खीरा जिसे हम कहते हैं, हंड्रेड ग्राम वो खा लें। हंड्रेड ग्राम खीरे से आपको सिर्फ दस या बारह कैलोरीज मिलती हैं। प्रोटीन नहीं है, कार्बोहाइड्रेट्स भी नहीं है, पर साथ में फैट भी बिल्कुल नहीं है। और वहीं बात करते हैं पोटैटो चिप्स की, तो प्रोटीन तो उसमें बचता ही नहीं क्योंकि आपने उसे डीप फ्राई कर लिया है। अब जो बचा है वो है फैट्स और कार्बोहाइड्रेट, जो आपके शरीर के लिए नुकसानदायक हो सकता है। सबसे ज़रूरी बात, जब आप चिप्स खाना शुरू करते हैं तो आप ये भूल जाते हैं कि ये सौ ग्राम खाया गया है या दो सौ ग्राम। बहुत सारे लोग ये जो चिप्स है ये टीवी देखते देखते ही खा लेते हैं और टीवी देखते वक्त भी उन्हें ये याद नहीं रहता कि वो ढाई सौ या पाँच सौ ग्राम तक चिप्स खा चुके हैं, जो कि वाकई में उनके लिए अनहेल्दी होता है। अब एक समझदार इंसान तो कुकुम्बर यानी कि खीरे को ही खाएगा। जी हाँ, तो हमें यही करना है, हमें फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ज़्यादा लेने हैं हमारी डाइट में, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो हमारी डाइट को बैलेंस करके रखती हैं, हमारे हार्मोन्स को बैलेंस करके रखती हैं। इसके अलावा फाइबर रिच होती हैं जो इजी टू डाइजेस्ट होता है, हमारे डाइजेशन को अच्छा रखती हैं। इसके अलावा एक और फूड है जो आपको हमेशा आपकी डाइट में शामिल करने की कोशिश करनी चाहिए और वो है दलिया। जी हाँ, हम सबके घरों में बनता है, इंडिया में बहुत ईज़िली अवेलेबल है। ये जो दलिया है ये एक ऐसा फूड है जो बहुत टाइम तक आपका पेट भर के रखता है। आप चाहें तो वेजिटेबल दलिया खा सकते हैं। ठंड के वक्त में ढेर सारे वेजिटेबल्स को उसमें डालिए और फिर आप उसे खाइए। आपको जानकर के हैरानी होगी कि इस दलिए से आपको कैलोरीज बहुत कम मिलती हैं। 100 ग्राम दलिया से आपको 280 ग्राम कैलोरीज मिलती हैं। प्रोटीन की बात करें तो आपको 100 ग्राम दलिया से 10 ग्राम प्रोटीन मिलता है और अगर फैट की बात करें तो फैट ज़ीरो होता है। जी हाँ, ज़ीरो फैट होता है दलिए के अंदर। कार्बोहाइड्रेट्स की बात करें तो सिर्फ 60 ग्राम आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं और जब आप इसे ढेर सारे वेजिटेबल्स के साथ बना करके खाते हैं तो आप इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी लो कर देते हैं, यानी कि जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं वो भी इस दलिए को बहुत ही आसानी से खा सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा आप आपकी डाइट में शामिल कर सकते हैं ओट्स। ये भी आप ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। आप ओट्स को दही के साथ ले सकते हैं। ओवरनाइट सोक करके आपको ओट्स खाने हैं। हमेशा याद रखें, अगर आप ओट्स खाने या बनाने जा रहे हैं तो आपको एक रात पहले ओट्स को भिगो देना है और उसके बाद सुबह-सुबह आप चाहें तो उसमें वाटर ऐड कर सकते हैं, चाहे तो मिल्क ऐड कर सकते हैं और चाहे तो दही के साथ भी उसे ले सकते हैं। ये भी आपके दिन को एक अच्छी शुरुआत देने के लिए बहुत ही अच्छा है और सबसे ज़रूरी बात, इसमें भी कैलोरीज बहुत कम होती हैं। इसके बाद एक और ज़रूरी चीज़ है, वो है सूप। जी हाँ, जितनी भी सब्जियां हैं उनका सूप आप ले सकते हैं। सब्जियों और फलों का रस आपके सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप चाहें तो आप आपके खाने के पहले सूप ले सकते हैं। पहले आप सूप लीजिए, उसके बाद आपका खाना शुरू कीजिए। दिन में, लंच में या फिर डिनर में जब भी आपको ऐसा भूख लगती है और क्रेविंग्स होती हैं तो आप सूप के लिए जाइए। अगर आप ऑफिस में हैं तो अपने साथ फ्रूट्स लेकर के जाइए और एप्पल, बनाना, ये सारी चीज़ें ईजी टू ईट होती हैं। आप इसको आराम से वॉश करके और कहीं भी बैठ करके खा सकते हैं। इसके अलावा आपको सलाद भी खानी चाहिए। अगर आपको सूप पसंद नहीं है तो आप सलाद खा सकते हैं। ढेर सारी सब्जियां, पत्ता गोभी, हरी पत्तेदार सब्जियां, गाजर, बीट रूट यानी कि चुकंदर, ये सभी कैलोरीज में लो होती हैं। एक वीडियो मैंने पहले भी बनाया है ज़ीरो कैलोरी फूड, आप वो भी जा कर के देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपकी डाइट में शामिल कीजिए और बिना exercise किए, बिना जिम जाए आप आपका वज़न कम कर सकते हैं। सिर्फ आपके डेली के जो रूटीन वर्क हैं वो कीजिए और आपकी डाइट को इस तरीके से बदलिए। हम आपके साथ यूं ही बने रहेंगे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।